और तो यही मेरा लास्ट डेस्टिनेशन होगा। तो टिकट मैंने परचेस कर लिया है यहाँ का, ये मेरे को टिकट मिला है। सो गाइज ये हमारे फ्रेंड्स के अब चलेंगे फूल महल, छत्र महल और बादल महल की तरफ। जिस गर्दन नीचे आपका क्या है, फिर बूंदी आपको बैट्स दिख रहे हैं, ये एक उल्टा लटका हुआ।
तो बूंदी के मीरा गेट से मैं अपने सेकंड व्लॉग की शुरुआत करने जा रहा हूं और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। और ये है बूंदी की वो गलियां जहां से मैं जा रहा हूं अपने डेस्टिनेशन की तरफ। और अभी मैंने अपने एक हाथ में फ़ोन पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मैं बाइक चला रहा हूँ। हालांकि मुझे घमंड नहीं है, इतनी बड़ी चीज़ मैं इतनी आसानी से कर रहा हूँ। और ये एक गेट है जिसके अंदर से अभी मैं आ चुका हूँ इस गढ़ पैलेस जो आप सामने देख रहे हैं इसके रास्ते पर। और ये अभी मुझसे तकरीबन सौ या दो सौ मीटर की दूरी पर है। तो अब मैं पहुंच चुका हूं अपने मेन डेस्टिनेशन के गेट के पास। और ये यहाँ का कुछ इस तरह का परिसर है और ये कार पार्किंग है और वो बाइक पार्किंग जहाँ मैंने गाड़ी पार्क कर दी अपनी। और ये जो आप सामने देख रहे हैं ये है टिकट विंडो जहाँ से मैंने अभी टिकट ले लिया है। और अभी इस गेट से चलते हैं अंदर और विज़िट करते हैं इसको।
तो जैसे ही आप bundi palace में एंटर करेंगे तो आपने देखना ये सामने वाला जो है ये इसका पूरा एरियल व्यू है और यहाँ से आपने दिखाना है कि किस किस जगह ना आपने घूमनी है। ये तारागढ़ फोर्ट, मतलब इस फोर्ट का पूरा जो इसका परिसर है, इसकी जो सीमा है, तो इसका ये व्यू है और इसी के ऊपर है ये भीमबुर्ज तारागढ़। और तो यही मेरा लास्ट डेस्टिनेशन होगा। तो इसके घूमने के बाद मैं वापस आने वाला हूँ। और टिकट मैंने परचेस कर लिया है यहाँ का, ये मेरे को टिकट मिला है जिसका प्राइस मुझे पड़ा है हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पे कोई स्टूडेंट आईडी अलाउ नहीं की जाती है, तो आपने हंड्रेड पे करने ही होंगे। और आप इसकी हाइट देखिए।
इस शानदार इमारत को जो कि गढ़ पैलेस के नाम से जानी जाती है, bundi palace भी कहा जाता है, जो कि राजपूत वास्तुकला का एक अद्भुत उदाहरण है। और इसका निर्माण करवाया था सोलह सौ सात से सोलह सौ इकतीस के बीच राव रतन सिंह हाड़ा ने।
तो यहाँ शॉप हुआ करती है जो अभी फ़िलहाल ओपन नहीं है, शायद इन शॉप्स को हटा दिया गया। लास्ट टाइम जब मैंने विज़िट किया था इसको तब इसका रेनोवेशन भी नहीं किया गया था और अभी कुछ ही हफ्तों पहले इसका रेनोवेशन किया गया है। लास्ट टाइम जब मैं यहाँ आया था इसको विज़िट करने <coughs> काफ़ी थक चुका हूँ। <coughs> तब इसका प्राइस एटी रुपीज़ हुआ था, लेकिन अभी रिनोवेशन के बाद या कुछ समय पहले ही इसको हंड्रेड रुपीज़ कर दिया गया। और जैसे आप इस फोर्ट के अंदर एंट्री करने से पहले आप देखेंगे लेफ़्ट हैंड साइड पर गणेश मंदिर है, वो सामने गणेश जी की मूर्ति भी है। अभी मैं कुछ बीस कदम ही चला हूँ, लेकिन मेरे पैर और मैं दोनों बुरी तरह थक चुके हैं। तो ये मेंशन किया हुआ है हाथी पोल रतन दौलत छत्र महल। तो आप यहाँ से जाएंगे तो आप इन तीनों को देखेंगे सबसे पहले। तो चलते हैं और देखते हैं सबसे पहले क्या आता है। ये चित्रशाला का मार्ग है जो कि बूंदी की सबसे फेमस है, वर्ल्ड फेमस है। तारागढ़ फोर्ट भी इधर है। और तीन चीज़ जो अभी मैंने वहाँ मेंशन की हुई दिखाई थी वो इस रास्ते हैं जिसको मैं सबसे पहले विज़िट करने वाला हूँ। वो हाथी पोल है, तो हाथी पोल से अभी मैं एंट्री करने वाला हूँ। फॉरेनर्स हाथी पोल को हाथी पोल शायद इसीलिए कहा जाता होगा।
Oui.
तो किले में एंट्री से पहले आपको अपना नाम यहाँ मेंशन करना है।
टिकट नंबर एक ही ना, एक आदमी एक लिए एक लिए वन लिए।
एक okay, mobile number Kartarpura Jaipur.
Sir you going जाने वाला
कहाँ वापस जयपुर ही जाना है, जयपुर से आए हैं जयपुर जाएंगे।
कहाँ जाना वहाँ पर?
चेक इन कब किया है मैंने, अभी टाइम क्या हो रहा है सर?
टाइम देख लो आप, दस बज के पैंतालीस मिनट।
टेन फोर्टी फाइव पे मैं चेक इन कर रहा हूँ गाइस। और ये चेकआउट का दो है, ये मेरे साइन आप कॉपी कर लीजिएगा और मेरा चेक भर लीजिएगा।
ठीक है बाबा, सिग्नेचर। ठीक।
C'est une femme avec un corps de lion et des...
So guys, ये हमारे फ्रेंड्स के एक पावने हैं जो हमारा राजस्थान का बूंदी शहर, हाड़ौती शहर को विजिट करने आए हैं। So sir, how did you like our Rajasthan?
I mean, everything. It's an amazing country for us, very different from Europe.
Yeah
And so we find here many historic monuments and many emotions.
yeah yeah
Like here, it's obviously amazing, dumbfounded, really. Thanks a lot.
thank you. तो पहली बार बूंदी विज़िट कर रहे हैं और इनके वहाँ से बूंदी बहुत कम लोग विज़िट करते हैं। तो इन्हें हमारा राजस्थान काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप सभी लोग जानते हैं राजस्थान तो है ही एक ऐसी चीज़ जिसको विज़िट करने के लिए काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं। फ्रेंड्स के हमारे पाहुने थे। तो अभी हम आ चुके हैं बाग के अंदर और गेट से आए हैं, हाथी पोल गेट से। तो ये यहाँ पे आप बाग देखेंगे, ये एग्ज़िट है और वही मेंशन किया हुआ यहाँ से आगे से है। ये गेट है, आप देखिए इस गेट को, कितना ब्यूटीफुल गेट है, कुछ भी कह लीजिए आप। साइड में इसके हाथी आपके स्वागत के लिए खड़े हुए हैं। और ये देखिए यहाँ का जो एंट्रेंस है बेहद खूबसूरत है। सीलन आ रखी है, अंबुजा सीमेंट से नहीं बना हुआ है। और ये एंट्री है और फिर वहीं वहाँ मेंशन किया हुआ है। और यहाँ से आप देखिए, इस गेट से बाहर निकलने के बाद आप देखेंगे रतन दौलत, छत्र महल, फूल महल, बादल महल और झूला चौक। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। तो इस गेट से मैं निकल चुका हूँ। तो निकलने के बाद कुछ आप ऐसा देखेंगे, ये बाग वो सामने क्या है वो भी अभी जाकर देखते हैं। ये तो चलें, तो ये गेट है, ये बूंदी के गेट है, देखिए आप। और देख रहे हैं आप कितना भव्य, कितना विशाल, कितना बड़ा ये किला है। इसका फॉर्मेट एकदम शानदार तरीके से बना हुआ है। यहाँ के पिलर इतने मोटे मोटे हैं, दो दो है एक्चुअली, एक नहीं है, दो दो मिक्सअप में है, दो दो तो क्या एक ही है, अभी तो बन चुके हैं। और ये है रतन दौलत फर्स्ट दीवान-ऐ-आम, जिसको सोलह सौ सात से सोलह सौ इकतीस के बीच यहाँ के रतन सिंह जी जो रूलर थे बूंदी के, उन्होंने बनवाया था। और ये उनका सिंहासन है, ये आप देखिए, मार्बल, सफ़ेद मार्बल का है, बेहद खूबसूरत। और इसके यहाँ साइड में देखिए, आपको दिख रहा होगा ये मोर की नक्काशी या मोर बने हुए हैं यहाँ पर। यहाँ भी मोर बनाए रखे हैं। हर इसका जो भी छोटा छोटा सा पिलर है उनके आजू बाजू में यहाँ मोर बना रखे हैं। और ये सामने तो ये है दौलत बाग दीवान-ऐ-आम। और इसको विज़िट करने के बाद अब चलेंगे फूल महल, छत्र महल और बादल महल की तरफ, जिसका रास्ता ये है। और गणेश जी विराजमान है ऊपर।
छोटे छोटे यहाँ के गेट हैं। और ये आली हो सकता है शायद उस टाइम पर यहाँ की भगवान की मूर्ति स्थापित रही होगी, लेकिन बहुत से लुटेरे होते हैं, ले गए होंगे। और ये कहाँ उतर रहा हूँ मैं? ये नीचे उतरने का रास्ता, शायद मैं गलत आ चुका हूँ। नहीं, मैं एग्जैक्टली एकदम सही हूँ। ये गढ़ पैलेस के बारे में कुछ मेंशन किया हुआ है, आप देखिए यहाँ लिखा हुआ है, स्मारक को साफ रखें, गंदगी ना फैलाए बिल्कुल भी। और ये देखिए यहाँ पे भी ऊपर आ, यहाँ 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 हाथियों को हाथियों की मूर्ति लगी हुई है एंट्रेंस हर गेट के हर पिलर के ऊपर इस जगह पर। और ये सामने पूल, स्विमिंग पूल शायद हो सकता है, तो ये स्विमिंग पूल जैसा कुछ बना हुआ है। ये चमगादड़, गंदगी हर जगह यही फैलाने आती है, स्पेशली किलों में बदबू इन्हीं की मिलेगी आपको, इनके अलावा कुछ नहीं मिलेगा। सामने आप देखिए कितना शानदार ये हॉल है। अब ये हॉल किस चीज़ में मैं आया हूँ यहाँ मेंशन होगा। तो अभी मैं हूँ छत्र महल में। तो गाइज इसको छत्र महल बोलते हैं, आप देख लीजिए छत्र महल को एकदम आराम से। यहाँ इसके सीलिंग पर पेंटिंग की गई हुई है और यहाँ एंट्रेंस के ऊपर भी पेंटिंग्स है। पेंटिंग्स जैसा बूंदी बूंदी शैली में पेंटिंग सबसे फेमस है, आप सभी लोग ने पढ़ा होगा, आप जानते हैं। ये देखिए यहाँ की पेंटिंग्स। नाव ले गया कोई, चप्पू चप्पू रह गया, नाव और आदमी चले गए, डूब गए। और ये यहाँ का पेंटिंग, यहाँ का तो भित्ति चित्र बिल्कुल साफ हो रखा है, आप देखिए एकदम क्लीन इसको कर दिया है, या फिर यहाँ था ही नहीं, पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक में, सॉरी ऐसा ही है, एक में बना हुआ है कुछ खाली है, यहाँ भी एक में बना हुआ है, फिर कुछ खाली है, फिर एक में बना हुआ है, फिर यहाँ जी। और इस किले के अंदर सेकंड टाइम मेरा टिकट चेक होने जा रहा है, तो आप यहाँ बिना टिकट के तो बिल्कुल एंट्री नहीं कर सकते हैं। फिर वापस यहाँ पर गेट के ऊपर गणेश जी विराजमान है कबूतर के साथ। ये मैं एंट्री कर चुका हूँ छत्र महल के अंदर। और छत्र महल के अंदर हर ऐसे जाले में, क्या बोलते हैं आप इसको, आले जाले जो भी बोलते हैं, इनमें सभी में पेंटिंग बनी हुई है। बाहर कई जगह पर पेंटिंग नहीं थी, खाली थे। और ये गेट है यहाँ का, अंधेरा काफ़ी इधर।
और यहाँ आप इसके ऊपर का सीन देख लीजिए थोड़ा सा। ये कड़ियाँ लगा रखी है, हो सकता है शासन के समय में यहाँ झूला डाल झूला डाल रखा होगा। और ये एक झरोखा, प्लीज़ कीप साइलेंस। ये देखें यहाँ से इतनी शानदार हवा आ रही है और बूंदी मिनी काशी जिसको कहा जाता है वो यहाँ से दिखाई दे रहा है लगभग लगभग पूरा। और भी हाइट पे अभी मैं जाने वाला हूँ, वहाँ से पूरा दिखेगा। तो गाइज़ ये है छत्र महल। चलते हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ, जो क्या होगी कुछ पता नहीं है। दो चीज़ हमने देखी है, ये यहाँ पर एक जाली है, आ यस, और आप यहाँ से देखिए, वाओ, ये है बूंदी, वो लेक, वो भी एक फोर्ट है। किस चीज़ का फोर्ट है क्या है अभी कुछ मालूम नहीं है। हो सकता है मैं इसको भी विज़िट कर सकूं अपकमिंग डेज़ में अगर मैं रुका तो। देखिए इसमें हर जगह छोटे छोटे फाउंटेन बने हुए हैं जिनको ढक दिया गया है अभी। ये फाउंटेन्स है, शायद यहाँ उस टाइम पे फव्वारे चलते होंगे। और वो एक गेट खुला हुआ है, बाकी दो चीज़ें मुझे वहाँ से घूमनी है उस जगह से, पर मैं इसको पूरा विज़िट कर कर नहीं गया था, बाहर से घूम गया था। और ये देखिए हर जगह हाथी ही हाथी, एलिफेंट्स एंड एलिफेंट्स। कि अभी भी मैं छत्र महल के एक पार्ट में घूम रहा हूँ। काफ़ी गेट्स यहाँ से बंद है। ये क्या है आप देखिए, यहाँ से किसी का रूम रहा होगा, कारगर कुछ भी जो भी। ये पानी की टंकियाँ हैं या किस चीज़ की है कुछ पता नहीं। तो छत्र महल और दौलत बाग घूमने के बाद अब फूल महल और बादल महल बाकी है, जिसका रास्ता ये यहाँ से है। तो ऊपर जाके फूल महल और बादल महल को मैं विज़िट करने जा रहा हूँ। No entry. तो ये तो सिर्फ एक बरामदा है, कुछ भी कह लीजिए। ये काफ़ी हाइट पर है, शायद यहाँ से देखने लायक कुछ मुझे दिख जाए बूंदी। और ये देखिए पूरे गढ़ पैलेस, bundi palace, तारागढ़ का पूरा सीन यहाँ से दिख रहा है। Incredible India, also incredible Rajasthan. हालांकि राजस्थान भारत में ही है। और ये देखिए आप, यहाँ से आप पूरा बूंदी देख सकते हैं, ओल्ड बूंदी बिल्कुल जयपुर की तरह है।
और अभी तो मुझे और चढ़कर जाना है ऊपर, काफ़ी ऊपर। और ये एक दीवार जा रही है, सीढ़ियाँ उस जगह के लिए, और फिर उसके ऊपर वो काफ़ी टाइम लगने वाला आज इसको एक्सप्लोर करने में, पूरा कवर करने में। और अब चलते हैं फूल महल और बादल महल की तरफ, जिसका रास्ता सामने से। फूल महल, बादल महल महल और बादल महल मेरी पहुंच से दूर है। बार बार साइन बोर्ड लगे हुए हैं। ये रास्ता भी नीचे से ही आ रहा था, मैं दूसरी जगह से आ गया। तो अभी मैं हूँ फूल महल के अंदर। यहाँ भी एक फाउंटेन है छोटा सा। तो ये है फूल महल। और फूल महल को आप देखिए एस्टैब्लिश किया गया था, बनाया गया था यहाँ के रूलर भोज सिंह ने पंद्रह सौ पिचासी से सोलह सौ सात के बीच में जिनका शासन था। सोलह सौ सात में उन्होंने बनवाया था, या उनकी पत्नी फूल देवी के लिए। जो ये देखें यहाँ के जो पिलर है, पिलर में इतनी शानदार जो भी है नक्काशी की गई है। और अंदर से नो एंट्री है, वैसे मैं आपको दिखा नहीं सकता, लेकिन आप यहाँ से देख लीजिए, काफ़ी अच्छा है अंदर से। और यहाँ दीवारों पर काफ़ी सारे कांच और आले बनाए हुए हैं। और जो आप ये फूल महल में ये जो देख रहे हैं ना, ये कारीगरी, इसको जोड़ाई कहते हैं। जिस तरह से जोड़े गए हैं इसीलिए इनको जोड़ाई कहा जाता है। आगे किसी और तरह की, फिर वहाँ किसी और तरह की। वाह, ये मैंने देखा नहीं। यहाँ के कांच हट चुके हैं, लेकिन आप यहाँ की नक्काशी देखिए आप, बेहद खूबसूरत। हर पिलर पे किसी ना किसी तरह की नक्काशी की गई है। फूल महल के बिल्कुल ऊपर आप जब सीढ़ी से चढ़कर आएंगे तो आप आएंगे बादल महल में। स्लीपर्स मैं उतार देता हूँ, क्योंकि जब किसी जगह सफाई हो तो राजस्थानी कोई शायद ही ऐसा होगा जो अपनी चप्पल ले जाकर उस जगह को गंदी करना चाहे। क्यों, सही कह रहा हूँ ना मैं? तो बादल महल है जिसे सोलह सौ सात में बनवाया गया था राजा भोज सिंह के द्वारा ही। तो ये है बादल महल और यहाँ की आप पेंटिंग्स देखिए।
आधी भित्ति चित्र तो यहाँ मिटन चुके हैं यहाँ से। इसके सीलिंग पर भी काफ़ी बेहद शानदार पेंटिंग की गई है। किस तरह से की गई होगी ये पेंटिंग। तो बादल महल से बाहर की तरफ यहाँ देखिए कितने शानदार जगह पर मैं आ चुका हूँ। रेनोवेशन करे जाने के बाद तो ये इतना सुंदर लग रहा है, वरना लास्ट टाइम जब मैंने इसको विज़िट किया था इतनी गंदगी यहाँ पर थी ना। और ये क्या चीज़ है, गटर जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, पर क्या है मेरे को तो मालूम भी नहीं। ये यहाँ के झरोखे देखिए आप, अगर गटर भी होगा तो इतनी शानदार हवा आती होगी ना, सुकून से आ हल्का हो सकता है कोई भी, अ पार्ट ऑफ जोक। और जब इन दरवाजे की इन रंग बिरंगी कांच से धूप अंदर की आती धूप आती होगी अंदर, तो ये पूरे सतरंगी आभा से भर जाते होंगे। बिल्कुल ऐसा ही कुछ वहाँ भी है जयपुर में। गटर, इस शाही गटर, हालांकि ये तो नया शेप का है, उस ज़माने का तो शायद ही हो। यहाँ से आप गुलाबी शाही गटर से गुलाबी दृश्य देख सकते हैं पूरे बूंदी का। और ये देखिए छोटा सा ही गटर है, हालांकि काफ़ी बड़ा है, छोटा सा तो क्या है। और ये देखिए यहाँ भी सीलिंग पर यहाँ कांच का काम भी है, लेकिन काफ़ी हटा हुआ है, सफाई से नहीं है पूरा। और भित्ति चित्र भी पूरे मिटन चुके हैं, बस यहाँ सीलिंग में कुछ जगह नीचे नीचे बचे हुए हैं। और यहाँ से ये दूसरा कमरा, हर जगह यहाँ चमगादड़ों की बीट की बदबू आ रही है। और यहाँ तो पूरा कांच का काम हट चुका है, बिल्कुल बहुत कम बाकी है। वापस मैं आ चुका हूँ इसी हॉल में जहाँ पे मैं एंटर किया था। चमगादड़ की आवाज़ आप क्लियरली सुन सकते हैं, तो बदबू कितनी आ रही होगी आप देखिए। और उस पार्ट में मुझे जाना है।
ये रास्ता उस पार्ट के लिए जिससे पहले मैं विज़िट करता हूँ। और ये देखिए यहाँ तो ये काफ़ी ज़र्ज़र अवस्था में है।
और अभी मैं आ चुका हूँ, ये जो आप सामने देख रहे हैं यही है झूला चौक। तो झूला चौक के परिसर में मैं अभी घूम रहा हूँ और ये मेरे सामने का जो आप देखिए कांच खिड़कियों से हटे हुए हैं, ये सामने बिल्कुल काई काई पूरी दीवार पर छाई हुई है। और अभी यहाँ से चलता हूँ और ऊपर और देखता हूँ आगे क्या दिखता है।
रूल्स एंड रेगुलेशंस इन्होंने यहाँ इतने लगा रखी कि मैं यहाँ रिकॉर्ड भी नहीं कर सकता हूँ। जैसे गार्ड्स के सामने जाता हूँ तो बोलते बोलिए मत, बिना बोले आप रिकॉर्ड कर ही नहीं सकते हैं। यहाँ से आप देखिए बूंदी, हर जगह से बूंदी आप देख सकते हैं इस किले के अंदर से, छोटे छोटे झरोखों से, छोटी छोटी खिड़कियों से। और गर्मी तो आपको लगेगी ही नहीं अगर आप इस मानसून में या फिर सर्दी में विज़िट करने आए। वैसे लगती तो नहीं है लेकिन हवा काफ़ी अच्छी आ रही है। वो देखिए सामने हाईवे, वो देखिए सामने खिड़की पूरी टूट चुकी है। गेट खुला हो और उससे मैं ना देखूं, not possible. और ये देखिए क्या है, गर्दन नीचे आप करके आए। कोई से भी गढ़ में मोस्टली विज़िट करते हैं तब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती है सिर फूटता है। यहाँ के दरवाजे काफ़ी छोटे छोटे बनाए जाते हैं इसलिए। और ये हैं <clears throat> Bundi के कुछ मजनू और लैला के नाम इन दीवारों पर सुनहरे चाबियों से अंकित किए गए हैं उन्हीं के द्वारा। हो सकता है कुछ बाहर के भी हो।
हाँ ये देखिए क्या शानदार छतरी थी, मगर पूरी तहस नहस हो रखी है, पूरी खंडर बनी हुई है ये यहाँ पर। फिर बूंदी, और वो देखिए क्या शानदार छतरी है वहाँ पे। शायद वो तारागढ़ का ही एक पार्ट है, हालांकि पार्ट तो ये भी है। क्या आपको बैट्स दिख रहे हैं? ये एक उल्टा लटका हुआ, एक नहीं काफ़ी सारे हैं। पूरा रूप इनका यहाँ पर। तो गढ़ पैलेस विजिट करने के बाद अब मैं जा रहा हूँ बूंदी की चित्रशाला और तारागढ़ की तरफ, जिसका रास्ता ये सामने से जा रहा है। और मौसम अभी काफ़ी सुहावना हो रखा है।